Good afternoon students, welcome to OjaanK IAS academy. स्वागत है आप सभी का आज के हमारे इस सेशन में। एक बार मुझे कमेंट करके बताएं आप लोग मुझे प्रॉपर देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, किसी तरह की कोई टेक्निकल प्रॉब्लम नहीं है। एक बार जल्दी से कमेंट करें। ऑल क्लियर? ठीक है, ओके। तो लास्ट क्लास के अंदर हमारी बात हो रही थी, हमारी चर्चा हो रही थी सिलेबस के बारे में। हमने कुछ पॉइंट सिलेबस के बारे में जाने थे। हमने UPSC का पैटर्न देखा कि UPSC किस टाइप के क्वेश्चंस हमारे सामने रखती है, क्या पैटर्न उसने बना रखा है, एग्जाम किस तरीके से लेती है, प्रीलिम्स में क्या होता है, मेंस में क्या होता है। मेंस में टोटल नाइन पेपर्स, नौ पेपर होते हैं, उनके बारे में हमने देखा। उन नौ पेपर में से तीन पेपर मैंने आपको बताए थे जो बहुत ज़्यादा हमारी रैंक को डिसाइड करने वाले होते हैं। एक एसे का पेपर होता है, दो OPTIONAL के पेपर होते हैं। OPTIONAL में वो OPTIONAL इसीलिए कहा जाता है कि OPTIONAL जो है वो आपकी नैया पार लगाएगा या नैया डुबोएगा। आप अच्छा OPTIONAL चूज करेंगे तो आप डेफिनेटली अच्छा रैंक या अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे UPSC के एग्जाम में और अच्छी रैंक भी ला पाएंगे। जो डिजायर्ड रैंक आपको चाहिए, जो डिजायर्ड पोस्ट आपको चाहिए, IAS बनना है, आईआरएस बनना है, आईपीएस बनना है या आईएफएस बनना है, इंडियन फॉरेन सर्विसेज में जाना है, जहां भी जाना है, वो सारी सुविधाएं या सारी पोस्ट आप लोगों के लिए अवेलेबल हो पाती है जब हम एक अच्छी रैंक लेकर के आ पाते हैं। और अच्छी रैंक लाने में अच्छे नंबर चाहिए और अच्छे नंबर लाने के लिए एक अच्छा OPTIONAL हमारे साथ में होना ज़रूरी है। ये बात भी हमने लास्ट क्लास में करी थी, राइट? सर बेसिक से बताइए, बेसिक से ही तो बात हो रही है। मुझे लगता है आपने कल की क्लास मिस कर दी है, इसीलिए आप ऐसी बात कर रहे हैं। तो हमने देखा था हर एक OPTIONAL के अंदर दो पेपर होते हैं, एक पेपर वन होता है, पेपर टू होता है। Geography optional के अंदर भी दो पेपर होते हैं, एक पेपर वन कहलाता है, एक पेपर टू कहलाता है। Geography optional के अंदर पेपर वन वर्ल्ड Geography से रिलेटेड है, पेपर टू जो है वो इंडियन Geography से रिलेटेड है। पेपर वन के सिलेबस को हमने देखा था, कुछ ऐसे दस सब पॉइंट्स में डिवाइड होता है, ये दस छोटे छोटे टॉपिक्स में ये डिवाइड होता है। इसमें से हमने जियोमॉर्फोलॉजी एंड क्लाइमेटोलॉजी, भू आकृति विज्ञान और जलवायु विज्ञान के अंदर क्या पढ़ना होता है, ये हमने देखा था। और हमने उन सारे पॉइंट्स को देखते हुए, देखिए जब आप जीएस का Geography का सिलेबस देखते हैं, वहाँ Geography के लिए UPSC ने ऐसा कुछ भी डिफाइन नहीं कर रखा कि ये ये पॉइंट्स आपको पढ़ने हैं, ये ये टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं। लेकिन यहाँ पर जो मैं आपके साथ में Syllabus डिस्कस कर रहा हूँ ये UPSC का ही सिलेबस है। मैंने मेरी तरफ से यहाँ ना तो कोई पॉइंट ऐड किया है ना ही कोई पॉइंट रिमूव किया है। UPSC की तरफ से ही ये सिलेबस कुछ इसी तरीके से डिजाइन है और इनके अंदर जो सब टॉपिक्स हैं, इन सारे टॉपिक्स के अंदर जो और छोटे छोटे टॉपिक्स हैं वो सारे के सारे UPSC ने डिफाइन कर रखे हैं। जैसे कल हमने पार्ट वन जियोमॉर्फोलॉजी के अंदर अगर हम देखें तो हमने ये सारे पॉइंट्स डिस्कस किए थे। ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो UPSC ने लिखे हैं, मैंने मेरी तरफ से यहाँ कुछ भी ऐड नहीं किया है। मैंने कहा था ना वेल डिफाइंड सिलेबस है Geography का, ये सारे के सारे पॉइंट्स UPSC ने लिख रखे हैं, सारे के सारे पॉइंट्स दे रखे हैं कि आपको ये ये चीजें पढ़नी है सिलेबस के अंतर्गत। मेरी तरफ से या इंस्टीट्यूट की तरफ से यहाँ पर कुछ भी ऐड या रिमूव नहीं किया गया है, कुछ भी ना तो जोड़ा गया ना हटाया गया, UPSC ने ही ऐसा सिलेबस दे रखा है। ये भी हमने बात करी थी जियोमॉर्फोलॉजी में, ये भी टॉपिक्स आते हैं। बुक्स की भी बात करी थी हमने कि कौन सी बुक्स से हम पढ़ सकते हैं। देन क्लाइमेटोलॉजी के बारे में चर्चा हमारी हुई थी, कौन कौन से टॉपिक इसके अंदर आते हैं उसकी बात हुई थी। और क्लाइमेटोलॉजी की बुक्स जहां तक मुझे याद है हम कल का डिस्कस करना रह गया था। तो बुक्स के बारे में अगर मैं बात करूं क्लाइमेटोलॉजी जलवायु विज्ञान में, तो एनसीईआरटी तो हमें पढ़नी है ही, साथ ही साथ एनसीईआरटी तो हमें पढ़नी है ही, साथ ही साथ कुछ स्टैंडर्ड बुक्स हमें पढ़नी रहेंगी जो Geography Optional के लिए बनी है। यहाँ अगर आप देखेंगे तो सारे वही ऑप्शन है जो हिंदी और इंग्लिश दोनों में एज इट इज अवेलेबल है। जैसे डीएस लाल साहब की क्लाइमेटोलॉजी की किताब आती है, वो इंग्लिश में भी आती है, हिंदी में भी आती है, दोनों तरफ में कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। सेम किताब सेम कंटेंट हिंदी में इंग्लिश में दोनों में अवेलेबल है। देन के के पांचाल, डॉक्टर के के पांचाल, उनकी बुक इंग्लिश में भी आती है हिंदी में भी आती है, सेम दोनों तरफ अवेलेबल है, सेम कंटेंट है एज इट इज इंग्लिश। पहले इंग्लिश बुक निकलती है फिर उसका as it is Hindi translation करके हिंदी की बुक निकाली जाती है। और सविंद्र सिंह जलवायु विज्ञान, ये भी बुक आप लोगों के लिए अवेलेबल है। कोई भी एक बुक के साथ में आप जा सकते हैं। कल मेरे सामने एक क्वेश्चन आया, सर ये तीनों बुक्स खरीदनी है क्या? नहीं, इतना समय ही नहीं है कि तीनों बुक्स खरीदने बैठोगे। कोई एक किताब इनमें से जो आपको क्लाइमेटोलॉजी की तैयारी जो है वो करवाने देगी। जो बच्चे यूट्यूब पर देख रहे हैं उनके लिए बता रहा हूँ, हम जो क्लासरूम में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनके लिए अगर मैं बात करूं तो आप पहले क्लासरूम में जो पढ़ाया जाएगा एनसीईआरटी, जीएस के लिए आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, साथ ही साथ मेरी क्लास में जो आपको पढ़ाया जाएगा इन दो के साथ में पहले पूरी तरीके से कंफर्टेबल होना है, पूरी तरीके से इन सारी चीज़ों को अच्छे से समझना है, याद करना है और बहुत अच्छे से आंसर राइटिंग के अंदर इनको यूज भी करना है। जिस दिन आपको लगने लग जाएगी ये नोट्स मैंने बहुत बार रिवाइज कर लिए, बहुत कुछ आ गया है, अब कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं नोट्स के साथ में, तब आप इनमें से किसी एक किताब के साथ जाएं। जब हम इस टॉपिक को कंप्लीट कर चुके होंगे तब मैं किताबों के ऊपर एक चर्चा और आपके साथ कर लूंगा, दस पंद्रह मिनट आधे घंटे की चर्चा और कर लेंगे हम, ताकि आप लोगों को क्लैरिटी बनी रहे। अभी आपको पता ही नहीं अंदर पढ़ना क्या है, मैंने सिर्फ टॉपिक्स बताए हैं, अंदर कितना हार्ड होता है टॉपिक, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ये अभी आपको कोई आइडिया नहीं है। ये हम धीरे धीरे आगे देखते हुए चलेंगे, जैसे जैसे पढ़ते जाएंगे वैसे वैसे क्वेश्चंस वगैरह भी देखते जाएंगे, कैसे उसको अटेम्प्ट करें, ये सब कुछ हम वहाँ देखते जाएंगे। तो जो बच्चे क्लासरूम से जुड़ रहे हैं उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। लास्ट में, बिल्कुल लास्ट में, जब आपके नोट्स प्रिपेयर हो जाए, जब आप बहुत ज़्यादा रिवाइज कर चुके हो, जब आप पूरी Geography पढ़ चुके हो, मतलब geography optional paper one paper two दोनों कंप्लीट हो चुके हो, उसके बाद एक बुक के साथ में जा सकते हैं। बुक क्यों पढ़नी है? आप कहेंगे सर जब आप क्लास में पढ़ा रहे हो इतना तो फिर हमें किताब क्यों पढ़नी है, उसके बारे में भी चर्चा मैं आपके साथ करूंगा, पर आगे चल करके थोड़ी सी बात करेंगे हम। नेक्स्ट जो थर्ड टॉपिक आता है दैट इज द ओशिनोग्राफी, या हिंदी में जिसे हम कहते हैं समुद्र विज्ञान। समुद्र विज्ञान के अंदर समुद्र विज्ञान के अंदर अगर हम बात करें तो बॉटम टोपोग्राफी पढ़नी है, जो तलीय स्थलाकृति पढ़नी है, यानी जितने भी ओशिन्स के नाम यहाँ लिखे हुए हैं, जितने महासागर तीनों के नाम लिखे हैं, Atlantic Ocean, Indian Ocean and Pacific Ocean, ये तीन मेजर ओशिन है, तीन प्रमुख महासागर हैं, क्योंकि ह्यूमन एक्टिविटीज यहाँ पर ज्यादा इन्वॉल्व है, मानव गतिविधियां इन तीन ओशिन्स के अंदर, इन तीन महासागरों के अंदर बहुत ज्यादा होती है। तो इन तीनों ओशिन्स का बॉटम कैसा है, यानी नीचे अगर गहराई में जाएं, पैंदे में जाएं, इनके बॉटम में जाएं तो अंदर कैसा क्या देखने को हमें मिलता है, कहाँ ट्रेंचेस देखने को मिल रहे हैं, कहाँ माउंटेन्स देखने को मिल रहे हैं, कहाँ गुयोट्स देखने को मिल रहे हैं, कहाँ आइलैंड्स देखने को मिल रहे हैं, सारी चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। इन सब चीज़ों को हमें यहाँ पर देखना है, पढ़ना है। Atlantic Ocean, Indian Ocean, Pacific Ocean, इन सब के बारे में यहाँ पर चर्चा हमें करनी है, right. Then temperature and salinity of the oceans, उष्मा एवं सॉरी ताप एवं लवणता, महासागर जितने भी हैं उनका टेम्परेचर कैसा होता है, उनकी सैलिनिटी कैसी होती है, ये हमें यहाँ पर पढ़ना है। ये हमें जीएस में भी पढ़ना होता है, ये बॉटम टोपोग्राफी हमें जीएस में नहीं पढ़नी होती है, यहाँ OPTIONAL में पढ़नी है। लेकिन ये जो temperature and salinity of the oceans है, ये टॉपिक एज इट इज हमें जीएस में भी पढ़ना होता है। महासागरों का तापमान कैसा बना रहता है, उनकी लवणता सैलिनिटी कैसी बनी रहती है, ये सारी चीज़ें हमें जीएस में भी एज इट इज पढ़नी होती है। Then heat and salt budget, ऊष्मा एवं लवणता का बजट, बजट यानी कितना आ रहा है कितना जा रहा है, हीट कितनी आ रही है कितनी जा रही है, साल्ट सैलिनिटी लवणता जो है वो कितनी आ रही है कितनी जा रही है, यानी कैसे क्या फैक्टर्स हैं, कौन कौन से कारक हैं जिनकी वजह से ये प्रभावित हो रहे हैं, इफेक्टेड हो रहे हैं, वो सब हमें यहाँ पढ़ना है। जीएस में भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, वहां पर भी हमें ये एज इट इज पढ़ना होता है। देन ओशियन डिपॉजिट्स, महासागरीय निक्षेप। ओशियंस के अंदर बहुत सारा डिपोजिशन हो रहा है, बहुत सारा निक्षेपण हो रहा है, बहुत सारी चीजें आकर के ऐड होती चली जा रही हैं। वो डिपॉजिट्स क्या हैं, क्यों हैं, क्या उनका फायदा है, क्या उससे हमें कुछ फायदा हो सकता है, क्या हमें उससे कुछ नुकसान हो सकता है, अगर फायदे हैं तो हम उसको कैसे एक्सप्लोइट करें, अगर हम नुकसान है तो उससे हम कैसे बचें, ये सारी चीजें हमें यहाँ पर देखनी होगी ओशियन डिपॉजिट्स के अंदर। ये हमें जीएस में भी पढ़ना होता है कि महासागरों के अंदर क्या-क्या कौन-कौन से डिपॉजिट्स हमें देखने को मिलते हैं। वहां हम कम गहराई में बात करते हैं, कम डेप्थ में बात करते हैं, यहाँ हमें थोड़ा और डिटेल में उसको पढ़ना रहता है। Then waves, currents and tides, जो तरंग है, धाराएं हैं और ज्वार भाटा, ये तीनों क्या होते हैं, वेव्स क्या होती हैं, करंट्स क्या होती हैं, टाइड्स क्या होते हैं, क्यों आते हैं, क्या प्रभाव पड़ता है, वगैरह वगैरह सारी चीज़ें हमें पढ़नी है। इक्वली इंपॉर्टेंट है जीएस के लिए। यहाँ कुछ भी ऐसा नहीं है जो हमें जीएस में अलग पढ़ना पड़ता, OPTIONAL में अलग पढ़ना पड़ता, वही सारी चीज़ें जीएस में भी पढ़नी, वही सारी चीज़ें OPTIONAL में भी पढ़नी। देन मरीन रिसोर्सेस, समुद्री संसाधन, ये भी हमें जीएस में पढ़ना पड़ता है। मरीन रिसोर्सेस, समुद्र के अंदर कौन-कौन से टाइप के संसाधन, कौन-कौन से टाइप के रिसोर्सेस हमें देखने को मिलते हैं, उसके बारे में चर्चा हमें करनी है। गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, काफी बच्चे अब गुड आफ्टरनून कर रहे हैं, क्या बात है, दस minute late. Then biotic mineral and energy resources, जैविक खनिज और ऊर्जा संसाधन। जैविक संसाधन महासागरों के अंदर कौन-कौन से, यानी जीवन कैसा चल रहा है, लाइफ कैसी चल रही है, वो हमारे लिए संसाधन के रूप में, रिसोर्स के रूप में कैसे काम आ सकते हैं। दूसरा खनिज मिनरल रिसोर्सेज किस प्रकार के हैं, जैसे एक मिनरल, बड़ा मिनरल रिसोर्स बात करूँ तो पेट्रोलियम, वो ओशन से ही हमें जनरली प्राप्त होता है या सागरों से ही प्राप्त होता है। तो इसके अलावा और कौन-कौन से रिसोर्सेज हो सकते हैं जो हमारे काम आ सकते हैं, कैसे काम आ सकते हैं, और एनर्जी रिसोर्सेज, ऊर्जा संसाधन जो है उनके बारे में भी चर्चा हम करेंगे। देन बात आएगी coral reefs and coral bleaching की, प्रवाल भित्ति और प्रवाल विरंजन, जो कोरल्स अंडर वाटर गार्डन कहलाते हैं। समुद्र के अंदर की एक बहुत रंग बिरंगी दुनिया होती है कोरल्स की। वीडियो दिखाऊंगा मैं आपको, वीडियोस फोटोज के साथ में हम चर्चा करेंगे इसके बारे में। तो ये कोरल्स जो हैं, प्रवाल जो हैं, वो किस प्रकार के होते हैं और ये अब मर क्यों रहे हैं। ब्लीचिंग का मतलब होता है इनका कलर उड़ जाना, इनका जो रंग है, हिंदी में विरंजन शब्द का मतलब होता है रंग का उड़ जाना। तो ये रंग क्यों उड़ रहा है, क्यों मर रहे हैं, क्या दिक्कतें हो रही हैं इनके साथ में, वो सारी चर्चा हमें यहाँ पर करनी होगी। ये सारी चीजें हम यहाँ पर पढ़ेंगे। देन बात करेंगे सी लेवल चेंजेस की, समुद्र तल परिवर्तन। समुद्रों का तल जो है, सी लेवल जो है, वो पानी का लेवल बढ़ रहा है या घट रहा है, अभी फिलहाल बढ़ रहा है, घटता भी रहा है, बढ़ता भी रहा है। तो ये क्यों घटता रहता है, क्यों बढ़ता रहता है, फिलहाल क्यों बढ़ रहा है, इसके क्या प्रभाव पड़ रहे हैं, इसे हम कैसे रोक सकते हैं, इन सब चीजों के बारे में चर्चा हमारी यहाँ पर होगी। देन बात होगी लॉ ऑफ सीज, समुद्री नियम, यूएन क्लॉज जिसे हम कहते हैं, United Nations, United Nations Convention on Law of Seas, समुद्र के कानून जो है, समुद्र के विधियां जो हैं, उनके ऊपर संयुक्त राष्ट्र का एक अभिसमय है, उसके बारे में चर्चा हमें करनी होगी। जैसे हम कुछ कंटिग्यूअस जोन पढ़ते हैं, आ, कुछ टेरिटोरियल जोन जो है वो पढ़ते हैं, उसके बाद एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, अनन्य आर्थिक क्षेत्र EEZ के नाम से जिसे हम जानते हैं, वो सब क्या होते हैं, किस तरीके के नियम बनाए गए हैं, सारी चीजें हमें यहाँ पर देखनी होगी। और देन हम बात करेंगे आज की एक ज्वलंत समस्या, समुद्रों के अंदर भी बहुत ज़्यादा प्रदूषण हो रहा है। मेरीन पोल्यूशन जिसे हम कहते हैं या समुद्री प्रदूषण जिसे हम कहते हैं, वो बहुत ज़्यादा चीज़ों को अफेक्ट करता है। क्योंकि हम इससे पहले जो क्लाइमेटोलॉजी वाला पार्ट है, उस क्लाइमेटोलॉजी में हम देखेंगे कि समुद्र जो है उनका भी क्लाइमेट के ऊपर बहुत बड़ा इफेक्ट आता है, जलवायु पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। और अगर समुद्रों में प्रदूषण बढ़ेगा तो जलवायु पर भी प्रभाव दिखेगा। और जलवायु परिवर्तन अगर हो रहे हैं, जो क्लाइमेट चेंज हम आज देख रहे हैं, जलवायु परिवर्तन जो हम देख रहे हैं, उनमें एक बड़ा पार्ट मेरीन पोल्यूशन का भी देखने को मिलेगा। समुद्र के अंदर का जो प्रदूषण है उसका भी हमें देखने को मिलेगा। सिलेबस की पीडीएफ मिलेगी, हाँ मैं अपलोड करवा दूंगा, बिल्कुल करवा दूंगा, कोई इश्यू नहीं है। आपके लिए पीडीएफ जो है वो अपलोड हो जाएगी। साथ ही साथ जितना भी मैं जो कुछ भी आपको पढ़ाऊंगा, जिस पीडीएफ से मैं आपको पढ़ाऊंगा वही पीडीएफ आपको एज इट इज शेयर की जाएगी। इससे बड़ा एडवांटेज आपका ये रहेगा, जनरली क्या होता है क्लासरूम में पढ़ाया अलग जाता है, आपको जो नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं वो डिफरेंट होते हैं, तो बच्चे को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, क्लास में कुछ अलग पढ़ाया गया, यहाँ कुछ अलग मिल रहा है, वो चीज़ें आपके साथ में नहीं होंगी। एज इट इज़ जो स्लाइड्स यहाँ पर होंगी वो स्लाइड्स आपको शेयर की जाएंगी, पीडीएफ एज इट इज़ आपको शेयर होगी। तो इससे आपको एक बड़ा एडवांटेज तो ये मिलेगा, जो क्लास में पढ़ा है वो एज इट इज़ आपके हाथ में होगा। दूसरा बड़ा एडवांटेज ये होगा, यहाँ जो स्लाइड्स बनेंगी, जो स्लाइड्स मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए अवेलेबल कराऊंगा, इसमें बहुत सारे डायग्राम्स, बहुत सारे मैप्स होते हैं और सारा कलरफुल मामला चलता है। सारी चीज़ें जो है फोटोग्राफ्स वगैरह मैं बहुत कुछ ऐड करता हूँ यहाँ पर, वो सारी चीज़ें आपको एज इट इज़ मिल जाएंगी, जिसके लिए आपको अलग अलग भटकना नहीं पड़ेगा, वरना दर दर भटकना पड़ता है। एक किताब में कुछ मिलता है, एक किताब में कुछ मिलता है, एक बुक में कुछ मिलता है, एक बुक में कुछ मिलता है। वो सारी चीज़ें कलेक्ट करना, वो सारी मेहनत करना, वो सारी मेहनत मैं आप लोगों के लिए करके रखूँगा। आपको सिर्फ और सिर्फ उसे प्रिपेयर करना है। एज इट इज़ कंटेंट आपको मिलेगा, उसमें बहुत सारे फोटोज, डायग्राम्स, मैप्स सब कुछ इन्वॉल्व होगा। जैसे पेपर टू की बात करेंगे, उसमें बहुत सारे मैप्स की जरूरत पड़ती है जो जनरली बुक्स के अंदर अवेलेबल नहीं होते। दस किताबें छानो तो कहीं आपको जाकर के मैप्स मिल पाते हैं। वो सारे मैप्स आपको एज इट इज़ पीडीएफ के अंदर अवेलेबल हो जाएंगे। और तीसरा एडवांटेज, जो बच्चे खासतौर से हिंदी मीडियम के हैं उनको हिंदी और इंग्लिश दोनों में कंटेंट मिलेगा। एज इट इज स्लाइड मिलेगी तो हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल कंटेंट आप लोगों के लिए अवेलेबल रहेगा। तो आप जो है हिंदी वाले खासतौर से कभी-कभी कुछ वर्ड्स में फंस जाते हैं तो वो इंग्लिश वर्ड भी उसका हाथ तो हाथ देख सकते हैं। इंग्लिश वर्ड्स का आना ज़रूरी है हमें, खासतौर से जब हमें क्वेश्चन पूछा जाता है। मान लीजिए कोई भी क्वेश्चन हमसे पूछा जा रहा है, हो सकता है कि आप उसका इंग्लिश टर्म जो है वो जनरली चेंज नहीं होते, हिंदी टर्म्स बदल जाते हैं। हिंदी टर्म्स क्योंकि गूगल से कई बार ट्रांसलेट किया जाता है, जो भी तरीके अपनाती है UPSC उन तरीकों में कई बार इंग्लिश वर्ड तो सेम बना रहता है, हिंदी वर्ड बदल जाता है, तो हिंदी वाला बच्चा घूमता ही रह जाता है, ये पता नहीं क्या ही पूछ लिया है। लेकिन जब आप उसी वर्ड को इंग्लिश क्वेश्चन एक बार पढ़ लेते हैं तो आपको समझ आ जाता है, अच्छा क्वेश्चन इसके बारे में पूछा गया, इसके बारे में मुझे लिखना है। तो इस वजह से हिंदी मीडियम वालों के लिए एक बड़ा एडवांटेज ये है कि दोनों कंटेंट एक साथ रहेगा, तो आप हमेशा उस कंटेंट के साथ में जा पाएंगे, उस कंटेंट को जो है ज़्यादा अच्छे से ग्रेस्प कर पाएंगे।
एक और बड़ा एडवांटेज हिंदी मीडियम वालों के लिए ये रहेगा। हिंदी मीडियम में जनरली क्या होता है, जो इंग्लिश मीडियम का जो कंटेंट होता है वो हाई लेवल होता है और हिंदी मीडियम का जो कंटेंट होता है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा इंफीरियर देखने को मिलता है हमें। तो यहाँ जो क्लासेस होंगी, मैं सारा कंटेंट इंग्लिश में बनाता हूँ, उसको एज इट इज़ हिंदी में ट्रांसलेट करता हूँ। कई बार ट्रांसलेशन में गड़बड़ियाँ करता है गूगल, तो उसको मैं सुधार देता हूँ, उसको सही कर देता हूँ, सेंटेंस प्रॉपर बन जाए, आपको सही से समझ आ जाए, वो मैं आप लोगों के लिए चीज़ें कर देता हूँ। लेकिन कंटेंट मैं सारा इंग्लिश कंटेंट से ही उठाता हूँ, जो भी एडिटोरियल्स वगैरह से, करंट अफेयर्स का कंटेंट, ये सब कुछ जो है वो इंग्लिश में ज़्यादा उठाया जाता है, जिसकी वजह से आपको एडवांटेज ये रहेगा कि आप उसी लेवल की तैयारी कर रहे होंगे जिस लेवल का एक इंग्लिश मीडियम का बच्चा करता है। तो हिंदी मीडियम वाले यहाँ पर जो जनरली उनको डिसएडवांटेज देखने को मिलता है, वो डिसएडवांटेज यहाँ पर उनको नहीं रहेगा, एज इट इज़ कंटेंट मिलेगा जो कि इंग्लिश मीडियम के बच्चों को मिलता है। ओके, मैपिंग भी बताएंगे बिल्कुल, पेपर टू के अंदर मैपिंग के बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हमारी डिस्कस होंगी। 2022 का रिजल्ट कब आएगा? आज आने के पूरे चांस है, अभी तक नहीं आया है। चलिए, तो ये सारा पार्ट जो है वो हमारा यहाँ पर डिस्कस होगा ओशिनोग्राफी के अंदर। बुक्स यहाँ पर हमें एनसीईआरटी तो पढ़नी ही है, साथ ही साथ शर्मा एंड वटाल हिंदी इंग्लिश दोनों मिल जाती है, और सविंद्र सिंह जी की किताब जो है वो भी हिंदी इंग्लिश दोनों मिल जाती है। आप इनमें से किसी भी एक बुक के साथ में जा सकते हैं, किसी भी एक पुस्तक के साथ में पढ़ सकते हैं। लेकिन अगेन जो बच्चे क्लासरूम में जुड़ रहे हैं, मैं यही कहूंगा किताबें बाद में पढ़ी जाएंगी, पहले जो क्लासरूम में पढ़ाया जा रहा है वो बहुत अच्छे से पढ़ना है। वो जिस दिन बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो जाए, तैयार हो जाए, उसके बाद आप डेफिनेटली बुक्स के साथ में जा सकते हैं। नेक्स्ट आता है बायोजियोग्राफी, जैव भूगोल या जीव भूगोल के नाम से जिसे हम जानते हैं। जैव भूगोल का मतलब होता है जीवित वस्तुएं, जीवित लिविंग एंटिटीज जो हैं, जीवित वस्तुएं जो हमें देखने को मिल रही हैं, उनके बारे में थोड़ी चर्चा होगी। जैसे कि सॉइल, सॉइल एक जीवित वस्तु होती है, लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है। जैसे हम किसी पशु को या किसी पेड़ को कोई बीमारी हो जाए, हम उसे ट्रीट करते हैं, वो रिस्पॉन्ड करता है, उसका घाव ठीक भी होता है, वो उसको बीमारी भी जो है वो ठीक भी हो जाती है। वैसे ही सॉइल भी रिस्पॉन्ड करती है। सॉइल का अगर आप उपचार करते हैं, इलाज करते हैं, ट्रीट करते हैं, तो वो भी ठीक होने लगती है। अगर आप उसका ट्रीटमेंट नहीं करते हैं या उसके साथ में जैसे एक्सप्लोइटेशन होता है ना, वैसा एक्सप्लोइटेशन करेंगे तो सॉइल की क्वालिटी घटती जाएगी। अगर आप उसका ट्रीटमेंट करेंगे तो उसकी क्वालिटी बढ़ती जाएगी। तो इसी वजह से हम इसे एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह मानते हैं, जीवित जीव की तरह मानते हैं। तो जेनेसिस ऑफ सॉइल कैसे होता है, यानी मिट्टियों की उत्पत्ति कैसे होती है, ये जितनी मिट्टियां हम देख रहे हैं ये सब बनी कैसे होंगी, इनके अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स क्यों देखने को मिल रहे हैं, सबकी अलग अलग विशेषताएं क्यों देखने को मिल रही है, वो सारी चीजें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उनका क्लासिफिकेशन देखेंगे, वर्गीकरण, अलग अलग टाइप की कौन कौन सी सॉइल्स होती हैं, और उनका डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे, वितरण देखेंगे, कहाँ कहाँ किस किस टाइप की मिट्टी देखने को मिलती है।
ये पार्ट जो है वो हमें इक्वली वर्ल्ड लेवल पर और इक्वली इंडियन लेवल, इंडिया के लेवल पर हमें पढ़ना होता है। भारत में भी मिट्टियों के बारे में हमें पूरी जानकारी होनी चाहिए। वर्ल्ड लेवल पर भी सॉइल का क्लासिफिकेशन किस टाइप का है, सॉइल्स कैसे क्लासीफाई की जाती, कहाँ कहाँ कौन कौन सी सॉइल मिलती है, सारी चीजें हमें यहाँ पर पढ़नी होंगी। देन होता है सॉइल प्रोफाइल, मृदा परिच्छेदिका। सॉइल का कुछ प्रोफाइल होता है, उसके अंदर कणों का आकार, टेक्सचर वगैरह बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। उन सबको हम देखेंगे कि उनके कणों का आकार कैसे बदल रहा है, क्यों बदल रहा है, उसका क्या इफेक्ट होता है, क्या प्रभाव होता है, उन सब चीज़ों को हम यहाँ पर देखेंगे। देन कुछ इश्यूज हैं सॉइल के साथ में भी कुछ समस्याएं हैं, जैसे कि सॉइल इरोजन, मृदा का अपरदन होना। मिट्टी जो है वो धीरे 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 पानी के साथ, हवा के साथ बहती चली जा रही है, अपरदन हो रहा है, या फिर उसका डिग्रेडेशन हो रहा है, यानी अगर वो बह करके नहीं जा रही है तो उसकी क्वालिटी कम हो रही है। जिस क्वालिटी की मिट्टी थी वैसी गुणवत्ता अब देखने को नहीं मिल रही। आज से दस साल पहले बहुत अच्छा प्रोडक्शन देती थी, आज प्रोडक्शन नहीं दे रही, अनुपजाऊ टाइप की होती चली जा रही है, इनफर्टाइल टाइप की होती चली जा रही है। तो वो क्वालिटी क्यों डिग्रेड हो रही है, उस डिग्रेडेशन को हम कहते हैं सॉइल डिग्रेडेशन, या हिंदी में कहते हैं न्यूनीकरण या अवनमीकरण। मनु मृदा का अवनिम्नीकरण या निम्नीकरण के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो वो क्यों हो रहा है, उसका क्या प्रभाव पड़ता है, हम इसको कैसे रोक सकते हैं, वो सारी चीजें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ मृदा का संरक्षण। मृदा एक ऐसा रिसोर्स है जो लाखों सालों में बनता है, मिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाते हैं तब जाकर के मिट्टी हमें देखने को मिल रही है। वो मिट्टी का कंजर्वेशन, संरक्षण, यानी उसको बचा करके रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर हमने उसको कंजर्व नहीं किया, बचा के नहीं रखा, तो भविष्य में ये मिट्टी खत्म हो जाएगी। मिट्टी खत्म हो जाएगी तो सारा एग्रीकल्चर का खेल जो है वही खत्म हो जाएगा। मिट्टी नहीं तो खेती नहीं, खेती नहीं तो भूखमरी की स्थिति हो जाएगी, फूड सिक्योरिटी खत्म हो जाएगी, खाद्य सुरक्षा ही खत्म हो जाएगी। तो वो सारी चीजें हम यहाँ पर बात करेंगे कि कंजर्वेशन जो है वो कैसे किया जाए, क्यों जरूरी है, कैसे किया जाए, सारी बात यहाँ पर करेंगे। देन फैक्ट, यहाँ यहाँ तक तो बात हो गई सॉइल की। अब बायोजियोग्राफी में एक और जीवित जीव आते हैं जो होते हैं प्लांट्स, जिसे हम कहते हैं वेजिटेशन या नेचुरल वेजिटेशन, प्राकृतिक वनस्पति। वो प्राकृतिक वनस्पति जो है उनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, यानी पूरे वर्ल्ड लेवल पर धरती पर कहां कहां प्लांट्स देखने को मिल रहे हैं, किस किस टाइप के देखने को मिल रहे हैं, क्या फैक्टर है जो इनको अफेक्ट कर रहे हैं, क्या कारक है जिनकी वजह से वो प्रभावित हो रहे हैं, उनकी वजह से वहां का एनवायरनमेंट किस तरीके से प्रभावित हो रहा है, अफेक्टेड हो रहा है, ये सारी चीजें हमें यहाँ देखनी होंगी। और उसकी वजह से प्लांट्स जैसे मिलेंगे उसी के अकॉर्डिंग हमें फौना देखने को मिलेगा, जीव जंतु दूसरे जो हैं वो देखने को मिलेंगे। तो वो उनका डिस्ट्रीब्यूशन किस टाइप का देखने को मिल रहा है, वितरण किस प्रकार का देखने को मिल रहा है, ये हम यहाँ पर देखेंगे। Then problems of deforestation and conservation measures. One जो है वो खत्म होते जा रहे हैं, फॉरेस्ट जो है वो खत्म होते जा रहे हैं, उनको खत्म होने से कैसे बचाया जाए।
माइंड में फ्लो चार्ट बताया जाएगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हम जब पढ़ेंगे टॉपिक्स तो मैं आपको बताऊंगा कि उसको आप कैसे शॉर्ट तरीके से, एकदम छोटे तरीके से नोट डाउन कर सकते हैं, सारी बातें करेंगे। अभी तो हम Syllabus डिस्कस कर रहे हैं, टॉपिक स्टार्ट करेंगे अगले एक से दो क्लास के अंदर टॉपिक स्टार्ट करेंगे, तो उसके अंदर हम उसकी भी बात करेंगे कि कैसे हम नोट्स जो है वो ज़्यादा इफेक्टिव तरीके से बना सकते हैं। तो फॉरेस्ट जो है, वन जो है वो खत्म होते जा रहे हैं, उनकी वजह से कौन कौन सी समस्याएं हो रही हैं, प्रॉब्लम्स हो रही हैं, उनके बारे में चर्चा करेंगे और उन प्रॉब्लम्स का क्या सोल्यूशन हो सकता है, उपाय क्या हो सकता है, इसके बारे में चर्चा करनी है। यही सब कुछ पढ़ना है। ये अभी तक मैंने यहाँ पर जो बात करी है बायो Geography के अंदर, इसमें एक भी टॉपिक ऐसा नहीं है जो हमें जीएस में ना पढ़ना पड़ता हो। ये सब कुछ जीएस में भी पढ़ना पड़ता है, ये सब कुछ यहाँ पर भी पढ़ना है। यहाँ कुछ डिफरेंस है ही नहीं, कोई बहुत ज्यादा अंतर जो है, मेजर डिफरेंस, प्रमुख अंतर या बहुत बड़ा अंतर यहाँ देखने को हमें नहीं मिलता है। इसीलिए मैं आपको कहता हूँ ना, अगर आप Geography Optional लेते हैं तो geography Optional को पढ़ने से आपका जीएस का एक बहुत बड़ा पार्ट कवर होता हुआ देखने को मिलेगा। अगर आप कोई और Optional के साथ जाते हैं, मैथमेटिक्स Optional लिया साहब, फिजिक्स Optional लिया, जीएस में कहीं काम नहीं आएगा, वो अलग से उस Optional को तैयार करना पड़ेगा, अलग से उस पूरे Optional के साथ में पढ़ाई करनी पड़ेगी, जो आपके जीएस के साथ में एक और नया बर्डन क्रिएट कर देगा। लेकिन Geography Optional जीएस को ही कवर करता हुआ दिखेगा। कुछ ही टॉपिक ऐसे हैं जो आपको अलग से दिखेंगे, वरना सब कुछ जीएस का पार्ट यहां पर आपको देखने को मिलेगा। देन सोशल फॉरेस्ट्री क्या होती है, सामाजिक वानिकी, ये क्या होती है, कैसे होती है, क्या अच्छी चीजें हैं, क्या बुरी चीजें, सारी बात यहाँ पर करेंगे। देन एग्रो फॉरेस्ट्री, खेती के साथ में फॉरेस्ट कैसे हो सकते हैं। एग्रो फॉरेस्ट्री का मतलब ये होता है कृषि वानिकी, कृषि और वन जो है वो एक साथ कैसे को एग्जिस्ट कर सकते हैं, उसके बारे में चर्चा हम यहाँ पर करेंगे। देन वाइल्ड लाइफ, वन्य जीवन कैसा है, जो नेचुरल वेजिटेशन है, प्राकृतिक वनस्पति है, उसका क्या प्रभाव वाइल्ड लाइफ पर, वन्य जीवन पर पड़ता है, उसके बारे में बात होगी। और कुछ जीन पूल सेंटर्स होते हैं, मेजर जीन पूल सेंटर्स जो हैं वो कौन-कौन से हैं, उनके बारे में बात करेंगे। जीन क्या होता है, थोड़ा साइंस एंड टेक्नोलॉजी जो है, बायोलॉजी स्पेशली साइंस के अंदर जनरल साइंस का पार्ट, वो भी बात हम यहाँ पर करेंगे कि जीन क्या होता है, जीन पूल क्या होता है, जीन पूल करने वाले सेंटर्स कौन-कौन से हैं, वो सारी बातें हम यहाँ पर करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे। बुक्स की बात की जाए तो यहाँ पर देखिए एनसीईआरटी पढ़ने के अलावा सविंद्र सिंह जी की किताब आती है, हिंदी इंग्लिश दोनों में ये मिल जाती है। इसके अलावा एक और किताब आती है मार्क वी लोमिलिनो की, जो कि फॉरेन ऑथर है, फॉरेन के हिसाब से लिखी गई किताब है। भारत का जो UPSC का Syllabus है पर्टिकुलर, उसके कुछ कुछ पॉइंट्स इस बुक के अंदर मिलते हैं। ये बुक काफी महंगी है, आठ से दस हजार रुपए की ये किताब आपको देखने को मिलेगी, लेकिन हाँ काफी अच्छी किताब भी है। बट ये सिर्फ इंग्लिश में मिलेगी, हिंदी में नहीं मिलेगी। तो सविंद्र सिंह जो बुक है वो आपको पूरी तरीके से Syllabus को कवर करती हुई देखने को मिलेगी, हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएगी, तो दिक्कत वाली बात कहीं पर भी हिंदी इंग्लिश को लेकर के यहाँ पर नहीं होती है।
नेक्स्ट पार्ट आता है हमारा एनवायरमेंटल Geography का, जो हमने फिजिकल Geography के पांच सब सेक्शंस देखे थे। दो की बात कल हमने कर ली थी, अभी अभी हमने समुद्र विज्ञान ओशिनोग्राफी और जैव भूगोल बायोजियोग्राफी की बात कर ली। अब हम बात करने जा रहे हैं एनवायरमेंटल Geography, पर्यावरणीय भूगोल। इसमें हमें क्या क्या पढ़ना होगा। ये पूरा वो सेक्शन है जो आप जीएस पेपर थ्री के अंदर एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी के रूप में देखते हैं। एनवायरमेंट, बायोडाइवर्सिटी एंड इकोलॉजी जो सेक्शन हमें लिखा हुआ देखने को मिलता है वो एज इट इज यहाँ पर भी हमें पढ़ना है। अगेन जैसा मैं आपको एडवांटेज दिखा रहा हूँ, यहाँ पढ़ेंगे हम उसी चीज को, जीएस पेपर थ्री में भी पढ़ेंगे हम उसी चीज को। एक ही चीज को दो जगहों पर काम में ले सकते हैं। एक बार पढ़ना है, दोनों जगहों पर उसके क्वेश्चन एंड आंसर देखने को मिलेंगे, दोनों जगह पर हम उसके आंसर दे पाएंगे। तो स्मार्ट स्टडी करें, अगर हम करें तो स्मार्ट स्टडी के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो इसीलिए मैं आपको कहता हूँ Geography Optional 800 से 900 नंबर का Optional है। आप आसानी से जीएस में भी एक्सीलेंट मार्क्स जो हैं, अच्छे नंबर जो हैं वो ला सकते हैं, क्योंकि वही चीज़ है जो वहां भी पढ़ रहे हो, वही चीज़ है जो यहाँ भी पढ़ रहे हो। दो बार पढ़ रहे हो तो इससे बढ़िया और क्या चीज़ हो सकती है। अभी तो आप ऑनलाइन मीडियम में आ चुके हैं, ऑनलाइन चीज़ों में आ चुके हैं, तो आपके पास में ये ऑप्शन होता है कि हम सर रिकॉर्डेड क्लास देख सकते हैं। लेकिन जो पहले बच्चे ऑफलाइन पढ़ते थे उनके पास में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं होता था, तो उनके लिए तो ये वरदान की तरह हो जाता था कि एक ही सब्जेक्ट दो बार पढ़ने को मिलेगा, यहाँ Optional में भी पढ़ने को मिलेगा, वहाँ जीएस में भी पढ़ने को मिलेगा। दो बार पढ़ेंगे, दो बार चीज़ें रिवाइज होंगी, दो बार हम उन चीज़ों को जानेंगे, दो बार आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करेंगे। इससे बढ़िया क्या हो सकता है, इससे बढ़िया वरदान हमारे लिए क्या हो सकता है। तो इस वजह से बच्चे जो है वो Geography Optional के साथ में इसी वजह से ज्यादा जाते हुए हमें देखने को मिलते हैं। तो एनवायरमेंट वाला जो पार्ट है इसके अंदर अगर हम देखें प्रिंसिपल्स ऑफ इकोलॉजी, ये हमारे प्रीलिम्स में भी बहुत क्वेश्चन आते हैं। इकोलॉजी के अलग अलग टाइप के जो प्रिंसिपल्स होते हैं उनके बारे में क्वेश्चन हमें देखने को मिलता है। Food chain, food web, biomagnification, जैव आवर्धन, जैव संचयन, ऐसे ऐसे जो टॉपिक होते हैं, यूट्रोफिकेशन, सुपोषण, ये सब चीज़ें जो है प्रिंसिपल्स ऑफ इकोलॉजी के अंदर, पारिस्थितिकी के सिद्धांतों के अंदर, लिंडमैन्स लॉ, लिंडमैन का नियम क्या है, पारिस्थितिकी अनुक्रमण, इकोलॉजिकल सक्सेशन कैसे होता है, ये सब चीज़ें यहाँ पर हमें पढ़नी होती है। ये जीएस पेपर थ्री में भी पढ़नी होती है, प्रीलिम्स के लिए भी पढ़नी होती, यहाँ भी पढ़नी रहेंगी। सेम चीज़, कुछ भी नया नहीं, कुछ भी अलग नहीं। देन ह्यूमन इकोलॉजिकल एडेप्टेशंस, मानव पारिस्थितिकी अनुकूलन, जो अलग अलग टाइप के पारिस्थितिकी तंत्र हैं, जो अलग अलग टाइप के इकोलॉजिकल सिस्टम है, उनके अनुसार हम कैसे ढले हैं, ह्यूमंस जो है, मानव जो है, वो किस प्रकार से इन सब चीजों के साथ में ढले हैं, ये हमें यहाँ पर देखना होगा। ये जीएस में भी आता है, मेंस के पर्सपेक्टिव से काम का है, बहुत हमें पढ़ना ही पड़ता है। Influence of man on ecology and environment, पारिस्थितिकी एवं पर्यावरण पर मानव का प्रभाव, जीएस में भी पढ़ना है, यहाँ भी पढ़ना है। हम किस तरीके से अपने आसपास के एनवायरनमेंट को अफेक्ट कर रहे हैं, प्रभावित कर रहे हैं, ये हमें पढ़ना है। दोनों जगह पढ़ना है, जीएस में भी पढ़ना है, यहाँ Optional में भी पढ़ना है।
Global and regional ecological changes and imbalances, वैश्विक स्तर पर और क्षेत्रीय स्तर पर, पूरी पृथ्वी पर, और आप जिस भी क्षेत्र को देख रहे हैं, जिस भी रीजन को देख रहे हैं, उन दोनों जगहों पर हमें क्या-क्या पारिस्थितिकी परिवर्तन देखने को मिल रहे हैं, इकोलॉजिकल चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, और उसकी वजह से क्या-क्या असंतुलन पैदा हो रहा है, इम्बैलेंसेस क्रिएट हो रहे हैं, वो सब हमें यहाँ पर पढ़ने को मिल जाता है। दो बार चीजें, दो बार पढ़ने से चीजें ज्यादा क्लियर हो जाएंगी, बिल्कुल। उसके बाद ecosystems, their management and conservation, पारिस्थितिकी तंत्र, उनको कैसे मैनेज किया जाता है, उनका प्रबंधन कैसे होता है और उनका संरक्षण कैसे होता है, कंजर्वेशन कैसे होता है, ये जीएस में भी पढ़ना होता है, प्रीलिम्स के लिए भी पढ़ना होता है, यहाँ OPTIONAL के लिए भी पढ़ना रहेगा। देन एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, पर्यावरणीय निम्नीकरण, क्वालिटी घट रही है हमारे एनवायरमेंट की, क्यों घट रही है, क्या हो रहा है, उसको हम मैनेज कैसे करें और उसका कंजर्वेशन हम कैसे करें, निम्नीकरण जो हो रहा है उसका प्रबंधन कैसे करें, उसका संरक्षण कैसे करें। इक्वली इंपॉर्टेंट जीएस के लिए भी, यहां पर भी, प्रीलिम्स के लिए भी, सब जगह पर काम आने वाली चीज है। Then biodiversity and sustainable development, जैव विविधता एवं संपोषणीय विकास, जीएस में भी पढ़ना है, यहां भी पढ़ना है। प्रीलिम्स बायोडाइवर्सिटी से तो प्रीलिम्स में भी बहुत सारे क्वेश्चंस हमें देखने को मिल जाते हैं। देन एनवायरमेंटल पॉलिसीज, अलग अलग प्रकार की नीतियां सरकार जो है वो लेकर के आती है पर्यावरण के लिए, उनको हमें पढ़ना है। जीएस में भी पढ़ना होता है, प्रीलिम्स में भी बहुत क्वेश्चन आते हैं इससे, अलग अलग टाइप की पॉलिसी के बारे में, अलग अलग जो एफर्ट्स किए जा रहे हैं उनके बारे में, इंटरनेशनल लेवल पे क्या हो रहा है, नेशनल लेवल पर क्या हो रहा है, वो सब यहाँ पढ़ना है। ये सब जगह काम आएगा, प्रीलिम्स के लिए, जीएस मेंस के लिए और जीएस OPTIONAL geography optional में भी एज इट इज काम आने वाला है। देन एनवायरमेंटल हजार्ड्स, पर्यावरणीय खतरे कौन कौन से होते हैं और उनको उनसे कैसे बचा जाए, रेमेडी कैसे की जाए, उनका उपचार कैसे किया जाए, ये जीएस में भी पढ़ना है, यहाँ पर भी पढ़ना है। एज इट इज है, बिल्कुल जीएस पेपर थ्री में जो सिलेबस है वो एज इट इज यहाँ आपको देखने को मिलेगा, कुछ नया नहीं है, कुछ अलग नहीं है, सेम एज इट इज यहाँ मिलेगा आपको। Then environmental education and legislation, पर्यावरणीय शिक्षा एवं विधान, शिक्षा कैसे दी जाए और इसको बचाने के लिए कौन-कौन से नियम कानून जो हैं वो सरकार द्वारा बनाए गए हैं। इक्वली इंपॉर्टेंट जीएस के लिए भी, प्रीलिम्स के लिए भी, यहाँ पर भी सब कुछ एज इट इज पढ़ना है। प्रीलिम्स के लिए भी ये सब कुछ पढ़ना पड़ता है, इसमें से कुछ पॉइंट्स प्रीलिम्स में नहीं काम आएंगे, वरना सब काम आ जा, आ ही जाता है, सब पढ़ना ही पड़ता है। जीएस मेंस में तो ये सब कुछ पढ़ना ही पढ़ना है, इनमें से कुछ भी एक भी पॉइंट ऐसा नहीं है जो मेंस में ना पढ़ना पड़ता हो, और यहाँ OPTIONAL में भी इस सब चीजों को हमें पढ़ना ही पढ़ना है। सारी चीजें कॉमन है, कुछ भी डिफरेंट या नया आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। कहाँ से पढ़े सर?
एनसीईआरटी के अलावा सविंद्र सिंह जी की किताब हिंदी इंग्लिश दोनों में आती है, आरसी चांदना की किताब हिंदी इंग्लिश दोनों में आती है और एचएम सक्सेना की किताब भी हिंदी इंग्लिश दोनों में आती है। ये तीनों किताबों में से कोई एक किताब, ऐसा नहीं कि फिर तीनों किताबें खरीद के बैठ गए हम, एक किताब जो है उसके साथ हमें जाना है, कोई भी एक किताब के साथ में आप इसे पढ़ सकते हैं। <clears throat> नेक्स्ट, ये तो पार्ट, ये तो चर्चा हुई हमारी इस पूरे सेक्शन की। पेपर वन का जो फिजिकल Geography वाला पार्ट था उसकी बात हुई कि इसके अंदर हमें ये सब कुछ पढ़ना होता है, जो कि आप अभी तक देख चुके हैं पूरी तरीके से। इसमें से मुश्किल से दो चार टॉपिक ऐसे होंगे जो जीएस में नहीं होते, यहाँ पर होते हैं OPTIONAL के अंदर, वरना ये पूरी तरीके से जीएस ही कवर हो रहा है। Geography, एनवायरमेंट, इकोलॉजी दोनों को मिलाएं, GS paper one geography, GS paper three environment and ecology, पूरा का पूरा यहाँ पर कवर हो रहा है geography optional के अंतर्गत। कुछ दो चार पॉइंट जो है वो ऐसे हैं जो यहाँ एक्स्ट्रा पढ़ना है, वरना कुछ भी यहाँ एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना। लेकिन अब जो हम सेक्शन स्टार्ट कर रहे हैं इसमें बहुत कुछ ऐसा है जो सिर्फ इस OPTIONAL में पढ़ना होता है, जो हमें जीएस में नहीं पढ़ना होता है। मानव भूगोल, ह्यूमन Geography, इसके अंदर पर्सपेक्टिव इन ह्यूमन Geography, मानव भूगोल में संदर्श, ये पूरी तरीके से हमें यहाँ geography optional में ही पढ़ना होता है। जीएस में इसे हम बहुत हल्के में पढ़ते हैं, कुछ चीजें जो है, कुछ पॉइंट्स जो है वहां पढ़ते हैं, यहाँ हमें डिटेल में पढ़ना होता है। इकोनॉमिक Geography हम जीएस में एज इट इज पढ़ते हैं, यहाँ पर भी एज इट इज पढ़नी है, कुछ भी नया नहीं है, वही सारी चीजें कहानी यहीं पर भी है, वहां पर भी है। इवन दैट प्रीलिम्स के लिए भी पढ़नी होती है। Population and settlement geography GS में थोड़ा कम गहराई में पढ़ते हैं, यहाँ थोड़ा और गहराई में देखना रहेगा। रीजनल प्लानिंग जीएस में नहीं पढ़ते हैं, यहाँ पढ़ना रहेगा। और मॉडल्स, थियरीज एंड लॉज ये जीएस में नहीं पढ़ते, ये यहाँ पढ़ना रहेगा। इनमें क्या आएगा अभी इनको डिटेल में देखते हैं कि इन सब में हमें क्या-क्या पढ़ना रहेगा। बहुत वेल डिफाइंड सिलेबस है UPSC का, आपको सोचना ही नहीं पड़ता कि मुझे कहीं अलग से कुछ पढ़ना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा कि ये पढ़ूं कि नहीं पढ़ूं, कि ये टॉपिक काम आएगा कि नहीं आएगा। इतना सोचना, दिमाग लगाने की जरूरत हमें रहती नहीं है, क्योंकि सारे पॉइंट्स लिखे हुए हैं, हर एक चीज लिखी हुई है कि क्या-क्या आपको पढ़ना है। Perspective in human geography, perspective या हिंदी में जो संदर्श शब्द आपको दिखाई दे रहा है, इसका मतलब होता है हम चीजों को किस नजरिए से देखते हैं। जो भी हम देख रहे हैं सबका नजरिया अलग-अलग होता है। कोई कहेगा मोदी जी जो कर रहे हैं वो बहुत अच्छा कर रहे हैं, कोई कहेगा मोदी जी ने अभी दो हजार रुपए के नोट बंद किए, बहुत गलत काम किया, कोई कहेगा बहुत अच्छा किया, कोई कहेगा कुछ फर्क नहीं पड़ा मुझे, मेरी जेब में है ही नहीं दो हजार का नोट, मुझे कुछ फर्क ही नहीं पड़ा। तो सबके अपने अपने पर्सपेक्टिव है, अपना अपना देखने का नजरिया है। Geography में भी ये पर्सपेक्टिव चलता है, ये संदर्भ चलता है, यानी देखने का नजरिया चलता है कि हम चीजों को किस तरीके से देखते हैं। ये देखने के नजरिए के अंदर हमें ये सारी चीजें पढ़नी है। जैसे एरियल डिफरेंशिएशन, क्षेत्रीय विभेदन, अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग एरिया में जाते हैं तो उनमें हमें कुछ डिफरेंस देखने को मिलते हैं, कुछ अंतर देखने को मिलते हैं। क्यों होते हैं, क्या होते हैं, उसका क्या फर्क पड़ता है, सारी चीजें हम यहाँ पर पढ़ेंगे। रीजनल सिंथेसिस, प्रादेशिक संश्लेषण, प्रादेशिक स्तर पर हम अलग अलग तरीके से कैसे प्रदेशों को बनाएं, अलग अलग, ये प्रदेश अलग है, ये प्रदेश अलग है, ये रीजन अलग है, ये रीजन अलग है, ये सब हम कैसे सोचें, कैसे क्या करें, उसके बारे में हमें यहाँ पर पढ़ना है, उन चीजों को समझना है। कुछ सिद्धांत हैं, कुछ थियरीज हैं, उनके बारे में भी हम जानेंगे यहाँ पर। देन डाइकोथमी एंड ड्यूअलिज्म, विभाजन एवं द्वैतवाद, चीजों को दो दो तरीकों से देखना, अलग अलग तरीकों से देखना, उसमें डाइकोथमी एंड ड्यूअलिज्म देखने को मिलेगा। पढ़ेंगे हम इसको डिटेल में, समझेंगे कि ये दोनों में क्या डिफरेंस होता है, कैसे ये काम करती हुई हमें देखने को मिलती है। देन कई बार हमारा नजरिया एनवायरमेंटलिस्ट का होता, एनवायरमेंटलिज्म का होता है, पर्यावरणवाद का होता है। हमें उद्योग नहीं लगाने, इंडस्ट्रीज नहीं लगानी क्योंकि पर्यावरण को नुकसान पहुंचाती है, ऐसे काम करो जिनसे पर्यावरण जो है वो बचा रहे। एक नजरिया ये भी होता है हमारा, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। Then quantitative revolution and locational analysis, मात्रात्मक क्रांति और अवस्थिति विश्लेषण। क्वांटिटी जो है मतलब मात्रा, बहुत ज्यादा मात्रा, बहुत ज्यादा क्वांटिटी, उसका रिवॉल्यूशन कैसे लाया जा सकता है किसी जगह पर पर्टिकुलर क्वांटिटी जो है, पर्टिकुलर चीज की क्वांटिटी, किसी एक चीज की मात्रा जो है वो कैसे बढ़ाई जा सकती है। साथ ही साथ लोकेशनल एनालिसिस, किसी अवस्थिति, कोई लोकेशन जो है, कोई जगह जो है, उसको एनालाइज अगर हम करें तो वहां ज्यादा अच्छा क्या होगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम अगर किसी नदी के किनारे बैठे हैं और आसपास मैदानी क्षेत्र है तो ज्यादा बढ़िया काम ये होगा कि वहां पर खेती की जा सकती है। आसपास मैदानी क्षेत्र है, नदी भी वहां पर है, तो खेती की जा सकती है। लेकिन अगर सिर्फ नदी फ्लो कर रही है, पहाड़ी क्षेत्र है, तो ज्यादा बढ़िया काम ये होगा कि उस नदी के ऊपर एक डैम बना दिया जाए और हम क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं। डैम बना करके दूसरी जगहों पर इरिगेशन कर सकते हैं, सिंचाई कर सकते हैं। उसी नदी को हम अलग अलग जगहों पर अलग अलग तरीकों से काम में ले सकते हैं। लोकेशन का फर्क है, ये अवस्थिति का डिफरेंस है, अवस्थिति का अंतर है। तो वो अवस्थितियों को कैसे समझे, कहाँ क्या चीज अच्छी हो सकती है, कहाँ क्या चीज बुरी हो सकती है, ये सब समझना यहाँ पर हम देखेंगे। Then radical behavioural human and welfare approaches, अलग अलग टाइप की अप्रोच होती है, अलग अलग प्रकार से सोचने के तरीके होते हैं। जैसे रेडिकल, उग्र सुधार करने, जल्दी से जल्दी सुधार करने हैं, वो रेडिकल अप्रोच होती है। व्यावहारिक बिहेवियरल, मतलब चीजें जो हैं वो अच्छे से मैनेज करते हुए चलना, दैट इज बिहेवियरल अप्रोच, वो कैसे काम करती है, क्या फायदे नुकसान है। मानवीय सोच रखें हम, मानवता का दृष्टिकोण जो है वो ज्यादा रखें, वो उसके फायदे नुकसान क्या है उनको हम देखेंगे। और साथ ही साथ कल्याण, वेलफेयर, पॉलिटी अगर आप पढ़ चुके हैं तो कल्याण, भारत एक कल्याणकारी राज्य है, तो वो कल्याण कैसे हो, वो वेलफेयर कैसे हो, इसको भी हम यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हम ह्यूमन Geography में हैं। देखिए आप ह्यूमन Geography में हैं, मानव भूगोल में है, तो मानव को केंद्र में ज्यादा रखा जाएगा, ह्यूमंस के बारे में ज्यादा जो है सोचा जाएगा। अभी हम फिजिकल फैक्टर्स के बारे में कम सोच रहे हैं, आसपास क्या है उनके बारे में कम सोच रहे हैं, आसपास की चीजों को मानव के लिए कैसे ज्यादा काम में लाया जा सके, एज अ रिसोर्स कैसे काम में लाया जा सके, या हम मानव के लिए क्या ज्यादा से ज्यादा अच्छा से अच्छा कर सकें, वो चीजें यहाँ पर ज्यादा चलेगी क्योंकि आप ह्यूमन Geography पार्ट के अंदर हैं। आई थिंक सर सारे जीएस पेपर से कोई ना कोई टॉपिक है ही Geography Optional में, बिल्कुल है ही। मैं इसीलिए तो आपको कह रहा हूँ कि geography optional कुछ अलग से बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना पड़ता, जीएस में जो पढ़ा जाता है उसी को थोड़ा और गहराई में, थोड़े कुछ नए टॉपिक्स के साथ में हम यहाँ पर पढ़ते ही पढ़ते हैं। Then languages, religions and secularisation, भाषाएं, धर्म और धर्म निरपेक्षता या पंथ निरपेक्षता क्या होती है, कैसे डेवलप हुई है, कैसे क्या चीज़ें चलती हैं, उन सब के बारे में चर्चा हमारी होगी। Then cultural regions of the world, विश्व के सांस्कृतिक प्रदेश, और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स एचडीआई, ये आप इकोनॉमी में भी पढ़ते हैं, प्रीलिम्स के लिए भी पढ़ते हैं, मेंस के लिए भी पढ़ना ही है और यहाँ पर भी पढ़ना ही है। ये पर्टिकुलर पार्ट जो है वो जनरली आप पॉलिटी के अंदर पढ़ते हैं, ये art and culture, cultural regions जो है वो आर्ट एंड कल्चर के अंदर पढ़ते हैं, हिस्ट्री वाले पार्ट के अंदर। लैंग्वेज, रिलीजन, सेक्युलर, सेक्युलराइजेशन जो है वो आप पॉलिटी के अंदर पढ़ते हैं, यहाँ भी पढ़ना है। जीएस में आप कहीं ना कहीं किसी न किसी सब्जेक्ट को टच कर ही लेंगे, शायद ही कोई ऐसा टॉपिक सब्जेक्ट हो जो Geography Optional के अंदर ना बैठता हो, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जो है हर एक टॉपिक कहीं ना कहीं किसी न किसी सब्जेक्ट का आपको देखने को मिल ही जाएगा, चाहे वो इंडियन सोसाइटी हो, चाहे वो एथिक्स ही क्यों ना हो, चाहे वो पॉलिटी क्यों ना हो, सबका कुछ ना कुछ पार्ट आपको यहाँ देखने को मिल ही जाएगा। बुक्स की बात करें तो evolution of geographical thoughts Majid Hussain साहब की किताब है, ये हिंदी इंग्लिश दोनों मिलती है और ये सबसे अच्छी किताब है क्योंकि इसमें पूरा सिलेबस कवर होता है। बाकी कुछ और किताबें हैं, geographical thought by R D Dixit and Sudipta Adhikari, लेकिन ये पूरी तरीके से जो हमारा ये सिलेबस है ये सारे पॉइंट जो हैं ये कवर नहीं करती, कुछ कुछ पॉइंट छूट जाते हैं, तो अल्टीमेटली आपको इस किताब की शरण में जाना ही पड़ता है। माजिद हुसैन साहब की ये जो किताब है ये पूरी तरीके से इसी सिलेबस को, UPSC का जो Geography Optional का सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग लिखी गई है। तो आप हिंदी इंग्लिश, और सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि इंग्लिश और हिंदी दोनों में अवेलेबल है, तो आप इसके साथ में जा सकते हैं। नेक्स्ट इकोनॉमिक Geography, ये पूरी की पूरी इकोनॉमी है जो आप जीएस में पढ़ते हैं, पूरी की पूरी इकोनॉमी का वो पार्ट जो आप जीएस में पढ़ते हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक डेवलपमेंट, विश्व पर, विश्व में आर्थिक विकास कैसे हुआ है, उसके अंदर मेजरमेंट एंड प्रॉब्लम्स, विश्व का आर्थिक विकास जो है इसको कैसे नापते हैं और उसकी क्या समस्याएं हैं उनको हमें जानना है। World resources and their distribution, विश्व में कैसे संसाधन है और कैसे कहां कहां वो मिलते हैं।
उनके बारे में चर्चा हमें करनी है। एनर्जी क्राइसिस, ऊर्जा संकट किस प्रकार से क्रिएट हो रहा है वर्ल्ड में, उसके बारे में चर्चा करनी है। And the limits to the growth, समृद्धि की सीमाएं, जो ग्रोथ हम सोचते हैं भारत की जीडीपी इतने परसेंट से बढ़ रही है, आठ परसेंट से बढ़ रही है, दस परसेंट से बढ़ रही है, पंद्रह परसेंट से बढ़ रही है, उसकी क्या लिमिट्स हैं, उसकी क्या सीमाएं हैं, ये भी हमें यहाँ पर जानना होता है। ये पूरा इकोनॉमी का पार्ट है, ये आपको प्रीलिम्स के लिए भी पढ़ना पड़ता है। ये सारी चीजें जो है वो आपको प्रीलिम्स के लिए भी पढ़नी पड़ती है, जीएस मेंस के लिए भी पढ़नी पड़ती है, इकोनॉमी के अंदर जीएस पेपर थ्री इकोनॉमी जो है, और यहाँ पर भी आपको पढ़नी रहती है। देन वर्ल्ड एग्रीकल्चर, पूरे विश्व की कृषि, एग्रीकल्चर आप देखें जीएस पेपर थ्री पेपर उठाएंगे तो इकोनॉमी के बाद एग्रीकल्चर पूरा का पूरा एक टॉपिक आपको देखने को मिलेगा जीएस पेपर थ्री के अंदर, वो पूरा का पूरा यहाँ भी आपको देखने को मिलेगा। और टाइपोलॉजी ऑफ एग्रीकल्चरल रीजन्स, कृषि प्रदेशों की प्रारूपता, कृषि प्रदेश किस प्रकार के होते हैं, उनकी क्या विशेषताएं होती हैं, ये हम यहाँ देखेंगे। Agricultural inputs and productivity, agriculture में क्या इनपुट दिया जाता है, क्या क्या निवेश की जरूरत होती है, क्या क्या चीजें हमें देनी पड़ती है, जैसे लेबर देनी पड़ती है, जमीन चाहिए होती है, सिंचाई करनी पड़ती है, पानी चाहिए होता है, बीज चाहिए होता है, खाद चाहिए होता है, बहुत सारी चीजें जो है उसमें चाहिए होती है, मशीनरी चाहिए होती है। आज के इनपुट्स की, मॉडर्न इनपुट्स की बात करें, मशीनरी चाहिए होती है, इरिगेशन के नए नए डेवलप्ड सिस्टम्स जो है वो चाहिए होते हैं, बहुत सारे इनपुट्स की आवश्यकता होती है और उन इनपुट्स के अकॉर्डिंग हमें कैसी प्रोडक्टिविटी मिलती है, कैसा कैसी उत्पादकता मिलती है, ये सब हम यहाँ पढ़ते हैं। फूड एंड न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम्स, जो खाद्य एवं पोषण की समस्याएं कैसे क्रिएट होती हैं उनके बारे में हम यहाँ पढ़ते हैं। देन फूड सिक्योरिटी, खाद्य सुरक्षा कैसे, अगर खाद्य से रिलेटेड समस्याएं हैं, लोगों को प्रॉपर भोजन नहीं मिल रहा, तो हम क्या तरीके अपनाएं जिससे कि फूड सिक्योरिटी अचीव की जा सके, खाद्य सुरक्षा जो है वो प्राप्त की जा सके। ये सब कुछ आप जीएस में भी पढ़ते हैं। फेमाइन, दुर्भिक्ष, अकाल जिसे हम कहते हैं, वो क्यों पढ़ते हैं, कारण क्या क्या है, उनके क्या प्रभाव पड़ते हैं, अगर किसी जगह पर अकाल पड़ा है तो इसके क्या इफेक्ट्स होंगे और उपचार कैसे करेंगे, रेमेडी कैसे करेंगे, इससे निपटेंगे कैसे, ये सब कुछ हमें यहाँ पढ़ना होता है। जीएस में भी ये सब कुछ हमें पढ़ना होता है, यहाँ पर भी हमें पढ़ना होता है। देन वर्ल्ड इंडस्ट्रीज, विश्व के उद्योग, लोकेशनल पैटर्न्स एंड प्रॉब्लम्स, अवस्था अवस्थानिक प्रतिरूप, यानी किसी लोकेशन के अकॉर्डिंग हमें इंडस्ट्रीज देखने को मिलती है। इंडस्ट्रीज के अपने कुछ लोकेशनल फैक्टर्स होते हैं, यहाँ ये इंडस्ट्री लगेगी तो ज्यादा सूटेबल जगह है ये इंडस्ट्री लगाने के लिए, तो कोई दूसरी जगह है वहां पर कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री लगाने की ज्यादा सूटेबल जगह होगी। किसी जगह जाएंगे तो वहां आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री लगाने के लिए ज्यादा सूटेबल जगह होगी, तो कहीं जाएंगे तो शुगर इंडस्ट्री लगाने के लिए ज्यादा सूटेबल जगह होगी। तो वो लोकेशन क्या होती है जहां पर कि हम इनको लगाते हैं, वो लोकेशनल पैटर्न्स क्या होते हैं उनके बारे में बात करेंगे। और हर इंडस्ट्री की अपनी कुछ समस्याएं हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उनके बारे में भी हमें यहाँ चर्चा करनी है। और फिर पैटर्न देखेंगे, पूरे वर्ल्ड में कैसे ट्रेड हो रहा है, कैसे व्यापार हो रहा है, उसका पूरा का पूरा पैटर्न कैसे चल रहा है, कैसे पूरा वर्ल्ड का ट्रेड जो है वो चल रहा है, ये हमें यहाँ पर समझना है।
अगेन जीएस पेपर थ्री इकोनॉमी में हमें ये सब कुछ पढ़ना ही पड़ता है। वर्ल्ड ट्रेड पैटर्न जो है वो हमें पढ़ना ही पड़ता है। इंडस्ट्रीज के लिए क्या क्या लोकेशनल फैक्टर्स होते हैं ये सब हमें वहां पर भी पढ़ना ही होता है। ये हम कहाँ से पढ़ सकते हैं? एनसीईआरटी पढ़ने के अलावा R Ronnels and J Waring made simple जो बुक आती है, economy and social geography made simple, ये बुक आती है। ये सिर्फ फॉरेन ऑथर की किताब है, इसमें कुछ ही टॉपिक मिलेंगे, सारी चीजें नहीं मिलेंगी और ना ही ये हिंदी में अवेलेबल है, बट आप इसको पढ़ सकते हैं। इसके अलावा economic geography Hartshorne and Truman, ये भी एक किताब है जो अगेन फॉरेन ऑथर की किताब है, अच्छी किताब है, थोड़ी महंगी किताब है, लेकिन ये भी आप पढ़ सकते हैं। लेकिन जो सबसे बढ़िया हमारे सिलेबस को कवर करने वाली वो किताब है वो अगेन माजिद हुसैन, भूगोल, मानव भूगोल या ह्यूमन Geography जो बुक आती है, ये पूरी तरीके से हमारा सिलेबस कवर करती है। साथ ही साथ हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। ये हमारे लिए सबसे बढ़िया बुक निकल करके आती है जिसके साथ आप जा सकते हैं। इन किताबों में जो कुछ भी है वो आपको क्लास में मेरे नोट्स में मिल जाएगा, जो कुछ भी एक्स्ट्रा है वो आपको ऑलरेडी हमारे नोट्स में जो है मिल जाएगा, तो दिक्कत आपको किसी तरह की कोई आएगी नहीं। ऐसा मत सोचना सर इस ये तो अच्छी है ही, लेकिन ये तो और भी अच्छी होंगी तो हम इनको क्यों नहीं पढ़ें, क्योंकि बहुत सारा टॉपिक इसमें नहीं मिलेंगे, बहुत सारी चीजें इनमें नहीं मिलेंगी। पहले कौन सा टॉपिक स्टार्ट करेंगे हम? जिस सिलेबस को जिस तरीके से देख रहे हैं ना, जिस पैटर्न में देख रहे हैं, जिस ऑर्डर में देख रहे हैं, वैसे ही हम पढ़ते भी जाएंगे। ये सिलेबस डिजाइन ही इसी तरीके से किया गया है। जब तक आप जियोमॉर्फोलॉजी नहीं समझोगे तब क्लाइमेटोलॉजी नहीं समझोगे, ओशिनोग्राफी समझोगे तो भी क्लाइमेटोलॉजी अच्छे से समझ पाओगे। तो सारी चीज़ें एक साथ जुड़ी हुई हैं, तो हम इसी पैटर्न में पढ़ेंगे, जैसा हम समझ रहे हैं इस सिलेबस को उसी पैटर्न में एक के बाद एक इसी ऑर्डर के अंदर पढ़ते चले जाएंगे। देन आता है पॉपुलेशन एंड सेटलमेंट Geography, जनसंख्या एवं बस्ती भूगोल। जनसंख्या बस्ती भूगोल के अंदर growth distribution of world population, विश्व की जनसंख्या की वृद्धि और वितरण। जनसंख्या हमारे लिए जीएस में भी हमें पढ़ना ही पड़ता है। वर्ल्ड के बारे में हम थोड़ा कम पढ़ते हैं, इंडिया के बारे में थोड़ा ज्यादा पढ़ते हैं। यहाँ हमें इंडिया के बारे में तो पढ़ना ही है। पेपर टू की जब हम बात करेंगे तो वहाँ इंडिया के अंदर भी पूरा का पूरा पॉपुलेशन सेटलमेंट वाला चैप्टर आएगा और उसके अंदर हमें पढ़ना ही पढ़ना है। लेकिन यहाँ पर जो है वो हमें वर्ल्ड के बारे में पढ़ना, पूरे विश्व में कैसे कहाँ पर जनसंख्या बढ़ी है, घटी है, क्यों ज्यादा है, क्यों कम है, कौन कौन से फैक्टर्स काम कर रहे हैं, वो सब चीजें यहाँ पर हम देखेंगे। देन डेमोग्राफिक एट्रीब्यूट्स, जनसांख्यिकीय गुण, जनसंख्या के अपने कुछ गुण होते हैं, कहाँ लोग ज्यादा लिटरेसी देखने को मिल रही है, कहाँ सेक्स रेशियो कैसा देखने को मिल रहा है, कहाँ जो है एज कंपोजिशन कैसा है, आयु की संरचना कैसी है, बुजुर्ग लोग ज्यादा कहाँ है, जवान लोग ज्यादा कहाँ है, बच्चे जो है वो ज्यादा कहाँ है, क्यों है, क्या कारण है, उससे क्या क्या प्रभाव होगा। जैसे जापान में जाएंगे तो बुजुर्ग लोग ज्यादा मिलेंगे, भारत में जाएंगे तो यूथ ज्यादा मिलेगा। तो ये सब क्यों हो रहा है, क्या प्रभाव पड़ेंगे। जापान एक बूढ़ों का देश कहलाता है, भारत एक जवान का देश कहलाता है, इसके क्या प्रभाव पड़ेंगे, सारी चीजें हम यहाँ पर जानेंगे। जीएस में भी पढ़ना होता है हमें, ये सब कुछ जीएस में भी जानना होता है। Causes and consequences of migration, प्रवासन, एक जगह से दूसरी जगह जाना। लोग एक जगह को छोड़ करके दूसरी जगह जाते हैं, क्यों जाते हैं, कारण क्या है, कॉजेस क्या है, उसको जानना है और उसके परिणाम क्या होंगे। अगर लोग यहाँ से उठ करके किसी दूसरी जगह चले गए तो इससे जहाँ से गए हैं वहाँ क्या प्रभाव पड़ेगा और जहाँ पर गए हैं वहाँ क्या प्रभाव पड़ेगा, इफेक्ट क्या आएगा, कंसिक्वेंसेस क्या होंगे, ये सब हमें यहाँ पर जानना होता है, पढ़ना होता है। Concepts of the over, under and optimum population, किसी जगह पर ज्यादा पॉपुलेशन हो तो फायदे नुकसान क्या है, किसी जगह पर कम जनसंख्या हो तो फायदे नुकसान क्या है, और किसी जगह पर ऑप्टिमम पॉपुलेशन हो, हिंदी में जैसे अनुकूलतम जनसंख्या कहते हैं, यानी जितनी होनी चाहिए उतनी ही हो, तो उसके क्या फायदे नुकसान है, सारी चीजें हम यहाँ पर समझेंगे, पढ़ेंगे। अगेन ये सब चीजें हमें जीएस में भी पढ़नी होती है। ये सब कुछ अभी तक जो हमने डिस्कस किया, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन वगैरह, सारी चीजें जो है वो हमें जीएस में भी पढ़नी होती है। पॉपुलेशन से रिलेटेड कुछ थियरीज है, जनसंख्या से रिलेटेड कुछ सिद्धांत है, ये जरूर हम जीएस में नहीं पढ़ते, ये हमें सिर्फ यहाँ Geography Optional के अंदर पढ़ने रहते हैं। अलग अलग लोगों के अपने अपने कुछ अलग अलग सिद्धांत हैं, माल्थस की थियरी, अलग अलग थियरीज हैं जिनको हम यहाँ पर समझेंगे। World population problems and policies, विश्व की जनसंख्या की अपनी क्या समस्याएँ हैं और उनके लिए क्या सॉल्यूशन लाए जा रहे हैं, सरकारों के द्वारा क्या नीतियाँ बनाई जा रही, क्या पॉलिसीज बनाई जा रही है, उनको हमें यहाँ पर समझना रहेगा। Then social wellbeing and quality of life, समाज कल्याण, सरकारें कितना जनता की भलाई के लिए काम कर रही हैं और लोगों का जन जीवन का जो स्तर है, गुणवत्ता स्तर है, वो कितना अच्छा है। कुछ लोगों का अच्छा है, कुछ लोगों का बुरा है, तो क्या कारण है जिसकी वजह से कुछ लोगों का जीवन स्तर बहुत अच्छा है, कुछ लोगों का जीवन स्तर इतना अच्छा नहीं है, उन सब चीजों के बारे में डिस्कशन हमारा यहाँ पर होगा। Population as a social capital, social capital सामाजिक पूंजी, जनसंख्या कैसे समाज की पूंजी के रूप में, कैपिटल के रूप में काम में आ सकती है, कैसे हो सकता है, कैसे नहीं हो सकता है, क्या क्यों नहीं हो पाता है, कैसे किया जा सकता है, सारी चीजें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। Then types and patterns of rural settlement, जो शहरी क्षेत्र के अलावा अगर हम दूसरे क्षेत्र में जाएँ, ग्रामीण क्षेत्रों में, तो ग्रामीण क्षेत्रों के भी अपने कुछ रहने के तरीके होते हैं। वहाँ पर जो लोग रह रहे हैं, जो सेटल हो चुके हैं, उनके अपने कुछ तरीके हैं, कुछ पैटर्न हैं जिनमें कि वो रहते हैं और अलग-अलग टाइप से रहते हैं। कोई कुछ अलग तरीके से रह रहे हैं, कोई कुछ अलग तरीके से रहते हैं, तो वो अलग-अलग प्रकार कौन-कौन से और वो जो प्रकार हैं उनके अपने कुछ पैटर्न, सेट पैटर्न है, वो सेट पैटर्न कौन-कौन से हैं, ये हमें यहाँ पर जानना रहेगा। अगेन ग्रामीण बस्तियों में पर्यावरणीय मुद्दे, जो रूरल एरियाज हैं उनकी भी अपनी कुछ एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स हैं, वो एनवायरमेंटल इश्यूज क्या-क्या हैं, वो समस्याएँ क्या-क्या हैं, उनको हम जानने की कोशिश यहाँ पर करेंगे। तो ये पूरा का पूरा पॉपुलेशन एंड सेटलमेंट Geography का पार्ट होगा जो कि ह्यूमन Geography के अंतर्गत आता है।
Then hierarchy of urban settlement, वो बात तो हमने रूरल एरिया की करी, ग्रामीण क्षेत्रों की करी, अब शहरी क्षेत्रों के भी अपनी कुछ दिक्कतें हैं, उनके बारे में अगर हम बात करें तो हायरार्की ऑफ अर्बन सेटलमेंट, नगरीय बस्तियों का पदानुक्रम, मतलब नगरीय बस्ती एक छोटी होती है, एक कस्बा होता है, उससे थोड़ा बड़ा शहर होता है, फिर उससे बड़ा शहर होता है, मेट्रो सिटी होता है, ऐसे अलग अलग जो हायरार्की होती है वो हायरार्की को हम देखेंगे, पदानुक्रम को हम देखेंगे। देन अर्बन मॉर्फोलॉजी, जो शहर होते हैं उनका आकार कैसे डिसाइड होता है। अभी अभी रिसेंटली अगर आपको ध्यान हो तो मैंने आप लोगों के लिए जो सेशन किया था उसमें एक क्वेश्चन भी किया था, इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था 2021 के पेपर के अंदर, अर्बन मॉर्फोलॉजी, नगरीय आकारिकी। तो वहां पर हमने देखा था नगरों के आकार जो हैं, उनकी साइज जो है, उसके बारे में कुछ सिद्धांत हैं, कुछ थियरीज हैं जो अलग अलग थियरीज हमारे सामने लेकर के आए हैं, अलग अलग वैज्ञानिक जो हैं वो लेकर के आए हैं, तो उसके बारे में भी हमें यहाँ पर चर्चा करनी रहेगी। Concept of primate city and rank size rule, प्रमुख शहर प्राइमेट सिटीज जो हैं वो क्या होते हैं, और श्रेणी आकार प्रणाली की संकल्पना, श्रेणी के अनुसार मतलब उनको किन किन कैटेगरीज में, कोई छोटा शहर, फिर बड़ा शहर, फिर बड़ा शहर, क्या तरीके हो सकते हैं जिनसे कि हम इसको इस कैटेगरी में डाल सकते हैं, किन किन तरीकों से हम ऐसी कैटेगरी बना सकते हैं कि ये छोटा शहर है, जनसंख्या के आधार पर बनाए, साइज के आधार पर बनाए, पैसों के आधार पर बनाए, कैसे बनाए, वो सारी चीजें हम यहाँ पर पढ़ते हैं। फंक्शनल क्लासिफिकेशन ऑफ टाउन, जो टाउन होते हैं, जो नगर होते हैं, काम क्या आते हैं, कुछ काम भी तो होगा उनका, ऐसे खाली लोग रहने के लिए थोड़ी ना वहां पर आ गए हैं। फंक्शनल क्या करते हैं, उनकी फंक्शनिंग क्या होती है। सर ये टॉपिक ग्रेजुएशन में है, बिल्कुल है, ये टॉपिक्स जो हैं वो पोस्ट ग्रेजुएशन में आते हैं, इवन दैट कुछ टॉपिक्स जो हैं वो पोस्ट ग्रेजुएशन में आते हैं, कुछ टॉपिक्स जो हैं वो Geography ग्रेजुएशन के अंतर्गत आते हैं। स्फीयर ऑफ अर्बन इन्फ्लुएंस, नगर क्षेत्र प्रभाव, एक नगर जो होता है उसके आसपास के क्षेत्रों पर उस का क्या प्रभाव पड़ता है, इसको हम जानेंगे। Then fringe, rural urban fringe, ग्राम नगर उपांत। ग्राम नगर उपांत का मतलब होता है एक नगर है, एक शहर है, इसके पास कुछ गांव है, ये गांव है, इधर इधर कुछ गांव है, इनके बीच का जो एरिया होता है फ्रिंज का एरिया कहलाता है ये। इसमें कुछ इसका प्रभाव, कुछ इसका प्रभाव, दोनों चीज़ों का प्रभाव आएगा, वो कैसे आएगा उसके बारे में हम बात करेंगे। देन सैटेलाइट टाउन्स, अनुषंगी नगर। अनुषंगी नगर का मतलब होता है एक बड़ा शहर है, उसके आसपास कुछ छोटे छोटे कस्बे हो सकते हैं, उन पर क्या प्रभाव रहेगा, ये छोटे छोटे इसके आसपास देखने को मिल रहे सैटेलाइट की तरह। एक प्लेनेट होता है उसके चारों तरफ सैटेलाइट होता है, एक ग्रह के चारों तरफ उपग्रह होते हैं, तो ये ऐसे जो लगे हुए शहर होते हैं इनको अनुषंगी नगर के नाम से जाना जाता है।
Then problems and remedies of urbanisation, जो नगरीकरण हो रहा है, बहुत सारे लोग नगरों के अंदर बढ़ रहे हैं, वो उसकी क्या प्रॉब्लम है, उसकी समस्याएं क्या हैं। फॉर रेफरेंस मैं आपको बता दूं, 2001 की जनगणना के अनुसार भारत में एक दस लाख से ज्यादा जहां की पॉपुलेशन थी वैसे शहर 35 थे, और 2011 में यानी 10 साल बाद वैसे शहर तिरपन हो गए, 53 हो गए। बहुत ज्यादा, लगभग डेढ़ गुना जो है यह आंकड़ा बढ़ चुका है। तो ऐसा क्या हो रहा है वहां पर, उनकी अब इतनी ज्यादा जनसंख्या बढ़ रही है तो उसकी कुछ प्रॉब्लम्स हो जाती है, उसकी कुछ समस्याएं हो जाती हैं। उन समस्याओं का फिर हम समाधान कैसे करें, रेमेडीज कैसे लेकर के आए, ये सब हमें यहाँ पढ़ना है। And then sustainable development of cities, नगरों का संपोषणीय विकास। इनमें से कुछ कुछ चीजें ऐसी हैं जैसे ये हमें जीएस में नहीं मिलेगा, ये हमें नहीं मिले, ये जीएस में मिल जाएगा, ये हमें नहीं मिलेगा, ये भी हमें नहीं मिलेगा, थोड़ा थोड़ा पार्ट इसका जीएस में हालांकि है, पार्शियली मिलेगा, ये अगेन जीएस में आपको देखने को मिलेगा। जीएस में ये वाला पार्ट जो है वो हमें पढ़ना पड़ेगा कि कैसे शहरों का सस्टेनेबल डेवलपमेंट किया जा सकता है, संपोषणीय विकास किया जा सकता है। इसके बारे में भी चर्चा हम यहाँ पर करेंगे। कहाँ से पढ़ें? ह्यूमन Geography माजिद हुसैन सबसे बढ़िया किताब है। ये पिछला जो पार्ट हमने देखा था उसमें भी काम आ जाएगी, इसमें भी काम आ जाएगी। तो ये सबसे बढ़िया किताब है क्योंकि एक किताब को खरीदने से आपके तीन चार टॉपिक कवर हो जाएंगे। अभी आप आगे भी देखेंगे और भी कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो इसी किताब से कवर हो जाएंगे। तो सबसे बढ़िया किताब यही है हमारे इस सिलेबस के अकॉर्डिंग लिखी हुई। इसके अलावा भी अगर आप पढ़ना चाहें तो आरसी चांदना हिंदी इंग्लिश दोनों मिल जाती है। के सिद्धार्था बुक जो है वो सिर्फ इंग्लिश में मिलेगी आपको, हिंदी में नहीं मिलेगी। देन आती है रीजनल प्लानिंग, प्रादेशिक आयोजन। प्रदेश जो है, रीजन्स जो है, उनको उनकी प्लानिंग कैसे की जाए। कंसेप्ट ऑफ रीजन, एक रीजन क्या होता है इसको हम समझेंगे। Then types of regions and methods of regionalisation, प्रदेश के कितने प्रकार हो सकते हैं और क्या तरीके हम अपना सकते हैं जिनसे कि हम अलग अलग रीजन्स का रीजन्स को डिवाइड कर सके, अलग अलग रीजन्स में क्षेत्रों को डिवाइड कर सके। Growth centres and growth poles, growth के कुछ सेंटर होते हैं, पोल होते हैं, वो उनके बारे में चर्चा हम आगे करेंगे। एक सेंटर होता है, उसके चारों तरफ जो है ग्रोथ होने लगती है, वहां तो ग्रोथ हो ही रही है, उसके चारों तरफ ग्रोथ होने लगती है। कुछ ग्रोथ के पोल्स होते हैं जहां पर भी ग्रोथ होने लगती है, उनके बारे में चर्चा हम आगे करेंगे। देन रीजनल इम्बैलेंसेस, प्रादेशिक असंतुलन, अलग, कोई क्षेत्र ज्यादा डेवलप हो रहा है, कोई कम डेवलप हो रहा है, कोई पर्टिकुलर किसी क्षेत्र में ज्यादा डेवलप हो रहा है तो कोई पर्टिकुलर किसी क्षेत्र में पिछड़ता चला जा रहा है, ये इम्बैलेंसेस क्रिएट करते हैं, तो इनके क्या फायदे नुकसान हैं उसके बारे में बात करेंगे। फिर रीजनल डेवलपमेंट कैसे किया जाए, विकास कैसे किया जाए, प्रादेशिक विकास, इसके बारे में क्या स्ट्रेटेजियां हो सकती हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। Environmental issues in regional planning, जितनी भी रीजनल प्लानिंग हम करेंगे उसमें पर्यावरणीय समस्याएं क्या आ सकती हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। And planning for sustainable development, again संपोषणीय विकास के लिए हम कैसे प्लानिंग कर सकते हैं, कैसे आयोजन कर सकते हैं, ये बात हम यहाँ पर करेंगे।
कहां से पढ़ें? अगेन माजिद हुसैन साहब की जो किताब है वो आपका ये पार्ट भी कवर कर देगी। एक ही किताब से तीन टॉपिक तो अभी तक आपने देख लिया जो कवर हो जाएंगे। इसके अलावा आरसी चांदना की जो किताब है उससे भी आपका ये पार्ट कवर हो जाएगा। नेक्स्ट लास्ट पार्ट आता है models, theories and laws in human geography, मानव भूगोल में मॉडल, सिद्धांत एवं नियम। ये कुछ ऐसा है जो कि आपको सिर्फ और सिर्फ Geography Optional में मिलेगा, ये पार्ट हम जीएस में नहीं पढ़ते हैं। जैसे system analysis in human geography, मानव भूगोल में तंत्र विश्लेषण, कैसे सिस्टम काम करते हैं, उनका हम कैसे एनालिसिस करें, उनका कैसे विश्लेषण करें, इसके बारे में चर्चा होती है। माल्थस मार्क्स का जो सिद्धांत है, कुछ मॉडल दे रखे हैं, माल्थस एक व्यक्ति का नाम है, मार्क्स भी एक व्यक्ति का नाम है, और बाकी और जनसंख्या संक्रमण मॉडल जो है, डेमोग्राफिक ट्रांजिशन मॉडल, ऐसे कुछ मॉडल्स दे रखे हैं अलग अलग लोगों ने कि जनसंख्या कैसे बढ़ती है, उसके क्या फायदे, क्या नुकसान है, क्या चीजें इफेक्ट करती हैं, इन सब चीजों के बारे में कुछ थियरीज हैं, तो वो थियरीज हमें यहाँ पर पढ़नी है, कुछ सिद्धांत हमें दे रखे हैं वो यहाँ पर पढ़ने हैं। Central place theory of Christaller and Losch, ये भी दो आदमियों का नाम है, क्रिस्टावर या क्रिस्लर एंड लॉश, ये दो व्यक्ति हैं जिन्होंने अपनी केंद्रीय स्थान सिद्धांत जो है वो दिया है। उसके बारे में चर्चा हमें करनी है कि सिद्धांत क्या कहता है, क्या अच्छी बात है, क्या प्रैक्टिकल बातें हैं, क्या इम्प्रैक्टिकल बातें हैं। पेरू एंड बोदेविले, ये दो जो लोग हैं इन्होंने कुछ अपनी थियरीज दी हैं, कुछ सिद्धांत दिए, उनके बारे में बात करनी है। वॉन थ्यूनेन का अपना एग्रीकल्चरल लोकेशन मॉडल है, कृषि अवस्थिति मॉडल है, कहाँ कहाँ एग्रीकल्चर सही तरीके से हो सकती है, क्या फायदे नुकसान है, वॉन थ्यूनेन ने एक मॉडल दिया है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। देन वेबर ने औद्योगिक अवस्थिति मॉडल दिया है, लोकेशंस कहाँ हो सकती है इंडस्ट्रीज के लिए, कौन सी लोकेशन सूटेबल हो सकती है। जैसे एक वो ट्रायंगल देते हैं, वेबर जो है वो एक ट्रायंगल देते हैं कि कैसे एक मार्केट होता है, दो सोर्सेज होते हैं, उनके बीच में हम जो है अपनी इंडस्ट्री लगा सकते हैं। ऐसे कुछ सिद्धांत हैं, उनके बारे में बात करेंगे। ऑस्ट्रोव का मॉडल है ग्रोथ की स्ट्रेटेजीज को लेकर के, हार्टलैंड एंड रिमलैंड थियरीज है, सब थियरीज है, सब अलग अलग सिद्धांत हैं। And laws of international boundaries and frontiers, अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं एवं सीमांत क्षेत्र के नियम, इन सब के बारे में ये सारी थियरीज जो हैं, ये सारे सिद्धांत जो हैं वो हमें यहाँ जानने रहते हैं। ये जनरली हम जीएस के अंदर नहीं पढ़ते, ये पूरा का पूरा पार्ट जो है वो हम जीएस के अंदर नहीं पढ़ते, ये यहाँ पर हमें एडिशनली पढ़ना होगा। कहाँ से पढ़ें? इसके लिए एक बुक आती है माजिद हुसैन साहब की, मॉडल्स एंड थियरीज की, भौगोलिक मॉडल, हिंदी इंग्लिश दोनों मिल जाती है, उन दोनों को हमें इस किताब से हम इस पूरे पार्ट को कवर कर सकते हैं। तो ये हमारा पूरा पेपर फर्स्ट जो है, पेपर वन जो है, उसका सिलेबस कंप्लीट होता है। ये सारे के सारे पार्ट हम पेपर फर्स्ट के ह्यूमन Geography वाले सेक्शन के अंदर कवर करेंगे। तो ये वाला पार्ट में हमें क्या पढ़ना है ये हमने जाना, ये वाले पार्ट के अंदर हमें क्या पढ़ना है ये हमने जाना। हम इसको आगे एक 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 क्लास के अंदर, अब ये अपने आप में बहुत बड़े बड़े टॉपिक है, मैं आपको ऐसे बता रहा हूँ दो दो मिनट में, लेकिन ये अपने आप में बड़े बड़े टॉपिक्स हैं जिनमें कई सारी क्लासेस जो है वो हमारी जाएंगी।
राइट। तो टाइम भी हो चला है, तो पेपर टू का सिलेबस जो है वो हम नेक्स्ट सेशन के अंदर डिस्कस करेंगे। जिन बच्चों ने अभी भी Geography Optional नहीं लिया है, Geography Optional के साथ जुड़ सकते हैं। Syllabus Discussion में आप देख ही रहे हैं कि कितना geography optional जो है वो बिल्कुल जीएस के साथ मैच करता है। जीएस में जो टॉपिक्स हैं geography optional में भी वही सारे टॉपिक्स आपको देखने को मिलेंगे। तो एक ही चीज़ को हमें पढ़ने से दो जगहों पर फायदा होने वाला है। UPSC का सिलेबस आप जानते हैं कितना वास्ट है, इसको समेटना, अपने हाथों में लेना बहुत भारी काम है। इतने सारे सब्जेक्ट्स हैं, इतनी सारी चीज़ें हैं, उसमें अगर आप optional और अलग ऐसा चूज कर लेंगे जो जीएस के अलावा पढ़ना पड़ेगा तो बहुत पछताने लगेंगे फिर आप कि हमने ये जीएस का ही पार्ट कवर नहीं होता, पता नहीं कैसा optional ले लिया है, मनहूस optional ले लिया। बहुत सारे बच्चे ऐसा यूज करते हैं वर्ड, हालांकि कोई optional मनहूस नहीं होता, बट मनहूस optional ले लिया है जिसमें हमें और अलग से पढ़ना पड़ता है, जीएस में अलग से पढ़ना पड़ता है, हम तो पढ़ पढ़ के पागल हो गए हैं। वैसी स्थिति में geography optional जो है वो आपका जीएस के ही पार्ट को कवर करता हुआ देखने को मिलेगा। जीएस के ही बहुत सारा पार्ट, नाइन सेवेंटी से एटी परसेंट पार्ट जो है वो जीएस का ही मिलेगा, कुछ ही पार्ट जो है वो आपको एक्स्ट्रा पढ़ना रहेगा, राइट। चलिए, तो जो बच्चे अभी भी जुड़ना चाहते हैं ओजांग एनी टाइम लर्निंग ऐप पर जाएं और वहां से इस बैच के साथ में जुड़ सकते हैं, geography optional के साथ में। मात्र सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में ये बैच है और क्लासेस जो है वो सारी की सारी लाइव चलेंगी। पेपर वन, पेपर टू दोनों कंप्लीट इसमें लाइव क्लासेस के द्वारा कवर किया जाएगा। ओके, थैंक यू एवरीवन, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। स्टैंडर्ड बुक को टू दी पॉइंट पढ़ाएंगे या लाइन बाय लाइन? देखिए, बुक्स को कभी भी लाइन बाय लाइन या टू दी पॉइंट नहीं पढ़ा जाता है, बुक्स को समझा जाता है। वो बेसिकली वो जो टॉपिक है या वो जो पूरा पूरा सिद्धांत है वो हमें क्या कहना चाहता है ये समझना ज़्यादा ज़रूरी है, ना कि उसमें एक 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 पॉइंट क्या लिखा हुआ है, इस पॉइंट को जो है रट लेते हैं, वो वाला जो तरीका है वो हम काम में नहीं लेंगे। हम उसके ओवरऑल चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे कि कोई एक सिद्धांत है, कोई एक कंसेप्ट है, कोई एक थियरी है, तो वो हमें क्या बताना चाहती है, क्या समझाना चाहती है, वो चीज़ों को कैसे जोड़ती है। जनरली एक चीज़ का दूसरे पर इम्पैक्ट देखने को मिलता है, तो वो एक दूसरे पर इम्पैक्ट क्या आ रहा है, हम जो कनेक्टिंग दी डॉट्स वाला जो मेथड होता है, चीज़ों को जोड़ना, वो प्रॉपर जोड़ पा रहे हैं या नहीं पा रहे हैं। UPSC की तैयारी में ये बहुत ज़रूरी है। हमने एक चीज़ पढ़ी, फिर दूसरी पढ़ी, फिर तीसरी पढ़ी, फिर चौथी पढ़ी, फिर चारों में लिंकेज नहीं बिठा पाए, तो सारी चीज़ें जो है वो वेस्ट है। तो हम वो चीज़ें करना, क्लासरूम जो है वो आपको इन्हीं चीज़ों के लिए हेल्प करता है। किताबें तो आप, मैं आपको रोज़ ही बताता हूँ, आप नेट पे सर्च करेंगे तो भी मिल जाएंगी, आप खरीद भी लेंगे, पढ़ भी लेंगे, लेकिन अगर आप सब चीज़ों को जोड़ नहीं पाए, यहाँ एक टीचर की भूमिका आती है, एक फैकल्टी की भूमिका आती है, वो आपको ये सब चीज़ें सिखाता है कि चीज़ें आपस में कैसे जुड़ती हैं। हम वो काम जो है वो बहुत प्रॉपर तरीके से करेंगे।
चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thank you everyone.